सभी को नमस्कार। आज हम माटी वाली चैप्टर के Short आंसर्स क्वेश्चंस कर रहे हैं, जिसमें जिसे हम बहुविकल्पीय प्रश्न भी कहते हैं। तो इसमें पहला प्रश्न है, माटी वाली पाठ के लेखक का नाम क्या है? माटी वाली पाठ के लेखक का नाम विद्यासागर नौटियाल है। इसमें ए ऑप्शन सही है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, चारों में से ए ऑप्शन यहाँ पर सही है। पाठ लिखा है विद्यासागर नौटियाल ने। फिर प्रश्न आता है कि माटी वाली किस नगर की रहने वाली है? माटी वाली टिहरी नगर की रहने वाली है। उसके बाद क्वेश्चन आता है कि वह नगर के घरों में क्या पहुंचाती है? वह नगर के घरों में लाल मिट्टी पहुंचाती है जो चूल्हा लीपने के काम में ली जाती थी। जैसा कि पाठ के वर्णन में हमने पढ़ा भी था। यही प्रश्न आ रहा है चौथे नंबर पे कि घरों में लाल मिट्टी किस काम में ली जाती थी? तो चूल्हे चौके की लिपाई के लिए लाल मिट्टी को काम में लिया जाता था। प्रश्न आता है कि टिहरी शहर किस नदी के तट पर बसा हुआ है? टिहरी शहर भागीरथी नदी के तट पर बसा हुआ है। माटा खाना किसे कहा जाता था? माटा खाना कहा जाता था जहाँ से मिट्टी खोद करके लाई जाती है, जहाँ मिट्टी मिलती है और जो चूल्हा लीपने के लिए काम में ली जाती है। भूख मीठी की भोजन का अभिप्राय क्या है? इसका अभिप्राय यह है कि जब भूख होती है तो भोजन अच्छा लगता है, यानी भूख के कारण भोजन मीठा लगता है। ऑप्शन डी यहाँ पर सही जवाब है। उसके बाद प्रश्न आ रहा है कि गरीब आदमी का शमशान नहीं उजड़ना चाहिए, ये शब्द किसने कहे थे? ये शब्द कहे हैं माटी वाली ने। प्रश्न नौ, टिहरी बांध बनने से वहाँ के लोगों को क्या कठिनाई हुई होगी? कठिनाई उन्हें ये हुई थी कि उन्हें नगर छोड़ करके अन्यत्र जाना पड़ा, यानी और कहीं जाना पड़ा, ये उन्हें कठिनाई हुई थी। प्रश्न दस है, माटी वाली कहानी में किस समस्या की ओर संकेत किया गया है? माटी वाली कहानी में पुनः स्थापित होने की समस्या की ओर संकेत किया गया है। पुनः स्थापन होता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर आवास की स्थापना करना। उसके बाद प्रश्न आता है, ठकुराइन द्वारा दी गई दो रोटियों में से एक रोटी माटी वाली ने किसके लिए छुपा करके रख ली थी? तो यहाँ पर उसने जो रोटी छुपाई थी वो अपने वृद्ध पति के लिए छुपा करके रख ली थी, यानी उनका जो पति था वो बूढ़े थे और उनके लिए उन्होंने रोटी छुपा करके रखी थी। उसके बाद प्रश्न आता है कि माटी वाली से उसके घर का प्रमाण पत्र किसने मांगा था? तो यहाँ।